हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे class-11 का चैप्टर 5 प्राकृतिक वनस्पति के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में, जो परीक्षा में बार-बार पूछे जाते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको इस तरह के इम्पोर्टेंट और उपयोगी वीडियो मिलते रहें। आइए देखते हैं और समझते हैं आज के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। तो सबसे पहले आपके सामने क्वेश्चन है कि चंदन वन किस तरह के वनों के उदाहरण हैं? तो चंदन वन उष्णकटिबंधीय पर्णपाती या मानसूनी वनों के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिमलीपाल जीवमंडल नीचे किस राज्य में स्थित है? यह है तो यह उड़ीसा में है। कहाँ पर है? उड़ीसा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है नंदा देवी जीवमंडल नीचे किस राज्य में स्थित है? तो यह उत्तराखंड में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक आदर्श स्थिति में कुल भूमि के कितने प्रतिशत क्षेत्र में वन होने चाहिए? तो यह लगभग फोर थर्टी थ्री, तैंतीस परसेंट भाग पर वन होने चाहिए। उन राज्यों के नाम बताइए जिनके दो तिहाई भौगोलिक क्षेत्र में वन से ढके हुए हैं। तो ये राज्य हैं अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि भारत के उन राज्यों के नाम बताइए जिनकी भौगोलिक क्षेत्र के 10% से कम भाग पर वन है। तो ये राज्य हैं हरियाणा, जम्मू कश्मीर, पंजाब और राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो राष्ट्रीय उद्यानों के नाम बताइए जिनमें गैंडा प्रमुख संरक्षित वन्य जीव है। तो यह है काजीरंगा और मानस, यह असम में है मान। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मणिपुर में कौन से मृग के संरक्षण की परियोजना चल रही है? तो उसका नाम है थामिन मृग। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की वन नीति कब बनाई गई थी? तो भारत की वन नीति सन उन्नीस सौ बावन में बनाई गई थी, परंतु इसे संशोधित किया गया और यह संशोधित हुआ उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में इस समय कितने जैवमंडलीय सुरक्षित क्षेत्र हैं? तो अभी वर्तमान में चौदह जैवमंडलीय सुरक्षित क्षेत्र हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के उन जीवमंडल निचय के नाम बताओ जो यूनेस्को के जीवमंडल निचय विश्व नेटवर्क पर मान्यता प्राप्त हैं? तो भारत के चौदह जीवमंडल निचय हैं, जिनमें से चार जीवमंडल निचय हैं जिन्हें यूनेस्को का मान्यता प्राप्त है। यह है नीलगिरी, नंदा देवी, सुंदरवन और मन्नार की खाड़ी। ये यूनेस्को के द्वारा मान्यता प्राप्त हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोजेक्ट टाइगर तथा प्रोजेक्ट एलिफेंट क्यों आरंभ किए गए थे? तो प्रोजेक्ट टाइगर सन उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में तथा प्रोजेक्ट एलिफेंट सन उन्नीस सौ बानवे में शुरू किए गए। इन प्रजातियों के संरक्षण और उनके प्राकृतिक आवास को बचाने के लिए आरंभ किए गए थे। तो इनका मुख्य उद्देश्य क्या था? तो मुख्य उद्देश्य भारत में बाघ यानी टाइगर और हाथी एलिफेंट की संख्या में के स्तर को बनाए रखना है, इसलिए ये शुरू किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि प्रोजेक्ट टाइगर निम्नलिखित में से किस उद्देश्य से शुरू गए? तो प्रोजेक्ट अभी जो बात की थी तो बाघ को शिकार से बचाने के उद्देश्य से किए गए थे। अगला प्रश्न, प्राकृतिक वनस्पति किसे कहते हैं? तो प्राकृतिक वनस्पति में वो पौधे सम्मिलित होते हैं या किए जाते हैं जो मानव के प्रत्यक्ष या परोक्ष, मतलब सीधे या अनजाने या जाने में उनकी जरूरत नहीं पड़ती, वो बिना किसी की सहायता के उगते हैं और अपने आकार, संरचना तथा अपनी आवश्यकताओं की प्राकृतिक पर्यावरण के अनुसार ढाल लेते हैं, वही प्राकृतिक वनस्पति कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जलवायु की कौन सी परिस्थितियां सदाबहार वन उगने के लिए अनुकूल हैं? तो जलवायु की उष्ण और आर्द्र जलवायु सदाबहार उगने के लिए अनुकूल है, जब वार्षिक वर्षा 200 सेंटीमीटर से अधिक होती है और औसत वार्षिक तापमान 22 डिग्री सेल्सियस से अधिक रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि नीलगिरी जीवमंडल निचय किस राज्य में स्थित है? नीलगिरी, और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो नीलगिरी जीवमंडल निचय तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक तीनों राज्यों की पहाड़ियों में स्थित है। इसकी स्थापना अगस्त उन्नीस सौ छियासी में हुई थी। भारत ने पहले जीवमंडल निचय आरक्षित क्षेत्र के रूप में इसके मान्यता दी थी, जिसे नीलगिरी जीवमंडल आरक्षित क्षेत्र कहते हैं।
अगला क्वेश्चन है कि नौकरेक जीवमंडल निचय किस राज्य में है? तो नौकरेक जीवमंडल निचय भारत के उत्तरी पूर्वी राज्य मेघालय में स्थित है। किसमें है? मेघालय में स्थित है। यह तुरा पर्वतमाला पर स्थित है, जो गारो पहाड़ियों का एक भाग है। इसकी स्थापना सन 1988 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मन्नार की खाड़ी जीवमंडल नीचे किस राज्य में स्थित है और इसका क्षेत्रफल कितना है? तो मन्नार की खाड़ी जीवमंडल नीचे तमिलनाडु राज्य में स्थित है। तमिलनाडु के उत्तर में रामेश्वरम द्वीप से दक्षिण में कन्याकुमारी तक विस्तृत मन्नार की खाड़ी का भारतीय भाग, जो भारतीय भाग है उसमें फैला हुआ है। इसकी स्थापना सन उन्नीस सौ नवासी, नाइनटीन एट्टी नाइन में की गई थी और इसका क्षेत्रफल है 10,500 वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि सामाजिक वानिकी क्या है या किसे कहते हैं? सामाजिक वानिकी किसे कहते हैं या क्या है? तो सामाजिक वानिकी का अर्थ है पर्यावरणीय, सामाजिक व ग्रामीण विकास में मदद के उद्देश्य से वनों का प्रबंधन और सुरक्षा तथा बंजर भूमि जिसमें कृषि की फसल नहीं होती पर वृक्षारोपण करना, पेड़ पौधे लगाना, वृक्ष लगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय कृषि आयोग 1976 से उन्नीस सौ उन्यासी ने सामाजिक वानिकी को कितने भागों में वर्गीकृत किया या बांटा है? तो यह बांटा है तीन भागों में, शहरी वानिकी, ग्रामीण वानिकी और फार्म वानिकी, तीन भागों में बांटा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि उत्तर भारत के मैदानों में कौन से वन पार्कनुमा भूदृश्य बनाते हैं? तो ये बनाते हैं उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो यहाँ पर उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन एवं अर्ध सदाबहार वन पाए जाते हैं। आपके सामने अगला क्वेश्चन कि जिन क्षेत्रों में वार्षिक वर्षा 50 सेंटीमीटर से कम होती है वहाँ किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो वहाँ पर उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है कि जीवमंडल नीचे कहते किसे हैं या क्या है ये? तो जीवमंडल नीचे जो आरक्षित रिजर्व क्षेत्र है, विशेष प्रकार की भौमिक मतलब भूमि और तटीय पारिस्थितिक तंत्र हैं जिन्हें यूनेस्को ने मानव और जीवमंडल कार्यक्रम के अंतर्गत मान्यता दी है, उन्हें जीवमंडल नीचे कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अनुपवन किसे कहते हैं? तो भारत के उन क्षेत्रों में जहाँ ज़मीन हमेशा जलयुक्त होती है, पानी रहता है अथवा आर्द्र होती है, वहाँ नमी रहती है बहुत ज़्यादा, वहाँ की प्राकृतिक वनस्पति को वेलांचली या अनुपवन के नाम से जाना जाता है या कहते हैं। तो आशा है आज के प्रश्न उत्तर आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और उपयोगी सिद्ध होंगे। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें तथा बेल आइकन के बटन को दबाएं, जिससे आपको इस तरह के और महत्वपूर्ण वीडियो मिलते रहें। मैं आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं और आशा करता हूं कि आप अच्छे अंकों के साथ सफलता प्राप्त करें और अपने भविष्य को उज्जवल और सुनहरा बनाएं। Thank you for watching my video. Have a nice day.